सावन में क्यों नहीं खाया जाता है नुनवेच देखिए सावन का मोसम सेहत की दृस्टी कौन से मैतवपूर है धार्मिक दृस्टी से देखे तो इस मोसम में बगवान शीव की पूजा के कारण मासार का सेवन वर्जित है ग्यानिक दृस्टी कौन से भी देखा जाये तो इस महीने में मासार का सेवन नहीं करना चाहिए इस महीने रिमजिम बारिस होती रहती है वातावरन में फंगस फफुंदी और फंगल इंफेक्शन बढ़ने लगते है खाने पीने का समान जल्दी खराब होने लगता है क्योंकि सूरिय चंद्रमा की रोशनि का अभाव हो जاتा है जिससे खात्य परदार्त जल्द संकरमत हो जाते है पाँचन सक्ती कमजोर हो जाती है सावन के महीने में लगातार बारिस होने से आदरता और नमी बढ़ जाते है जिससे हमारी पाचन अगनी कमजोर हो जाती है मासाहर परदारतों को पचने में ज्यादा समय लगता है पाचन सक्ती कमजोर होने से 99 छूड आतों में सड़ने लगता है पेट भारी लगने लगता है चोकि हमारा पूरा सरीर हमारे पाचन अगनी पर ही निर्वर है जिससे हमारी तवियत खराब हो जाती है अगनी ही हमारे सरीर के सब्त धातूओं का निर्मान करने में शक्षम होती है यूँ कहें कि पाचन अगनी ही हमारे सब्त धात्वों की गुणवत्ता को निर्दारित करती है जानवर भी हो जाते हैं बिमार वातावर्न में कीडे मकोडों की संख्या बढ़ जाती है कई बिमारियां जैसे डैंगू, चिकनगुनियां होने लगते हैं जानवरों को भी बिमार कर देते हैं, इनका मास्ट सेवन करना हानिकारक होता है जै श्रीराम